मैंने उर्मिलेश जी हमारे साथ जो पैनलिस्ट हैं उनसे सवाल पूछे तो उन्होंने कहा कि इसका जवाब एनडीटीवी दे सकती है, वो नहीं। लेकिन मैं ये सवाल यहाँ पर जरूर उठाना चाहूँगा क्योंकि महत्वपूर्ण सवाल है। जैसे मैंने कहा, एनडीटीवी के शेयर होल्डर संजय दत्त जो कि डायरेक्टर थे कंपनी में और वो क्वांटम सिक्योरिटी के डायरेक्टर हैं, शेयर होल्डर ना सिर्फ रहे बल्कि वो दो कई साल तक एनडीटीवी के सलाहकार भी रहे। उन्होंने 2013 में एक चिट्ठी लिखी थी और आरबीआई को चिट्ठी लिखकर यह कहा था कि प्रणय राय ने 375 करोड़ रुपए इर्रेगुलर प्रमोटर से हासिल किए हैं, आरबीआई का खुला उल्लंघन है। उन्होंने आरबीआई को चिट्ठी भी लिखी थी, लेकिन इसका जवाब उर्मिलेश जी ने दिया। जाहिर तौर पर उर्मिलेश जी एनडीटीवी से नहीं जुड़े हैं, लेकिन यह सवाल एक देश की बड़ी पत्रकार सुचेता दलाल जो कि मनी लाइफ से जुड़ी हुई हैं, उन्होंने एनडीटीवी से पूछा था। जवाब में एनडीटीवी ने उनको 1300 शब्दों का एक मेल भेजा, लेकिन उस मेल में इसका इस सवाल का जवाब नहीं था, बल्कि उस मेल में जो संजय दत्त हैं जिन्होंने सवाल उठाए उनका चरित्र हनन करने की कोशिश की गई थी। तो यह किस तरह की पत्रकारिता और यह किस तरह का चरित्र है यह हमको दिखाता है।
उर्मिलेश जी ने ना कहते कहते भी एनडीटीवी को क्लीन चिट दे दिया।
हम्म
आप ये बताइए, आप ये बताइए कि एनडीटीवी ही है सिर्फ पत्रकारिता कर रहा है इस देश में?
जी।
पूरी पत्रकारिता क्या एनडीटीवी के बूते पर चल रही है?
वो कहते हैं बाकी सब भजन मंडली है, वहाँ के लोग कहते हैं बाकी सब सरकार की गोदी में बैठे हुए हैं।
आप ये बताइए, इस तरह की बात करना, और मैं अगर आपको दिलाऊं, मैं खुद पत्रकार रहा हूं, नीरा राडिया केस में क्या हुआ था, बड़े बड़े पत्रकार ने क्या किया था, दलाली कर रहे थे सत्ता का, ये बोल रहे थे कौन मंत्री बनेगा, ये बता रहे थे कॉर्पोरेट हाउसेस को, और ये अभी बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म जी जी दलाली कर रहे थे। टूजी घोटाले में, टूजी घोटाले में एनडीटीवी की एक बड़ी पत्रकार का नाम आया था जो कि ये दलाली कर रही थी, जो कि ये मिनिस्टर सेट करवा रही थी कि कौन मंत्री बनेगा, जो दरअसल टूजी घोटाले के लिए जो पृष्ठभूमि थे।
नाम लेना, नाम लेना सही नहीं है आपके चैनल पर, लेकिन आपको पता है क्या हुआ है, लेकिन आपको पता है क्या हुआ है।
मैं मैं भी नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन वो एनडीटीवी की बड़ी पत्रकार थी। जी जी बिल्कुल, पूरे देश को पता है।
तो इस केस में देखिए, हमारे आपको पता होना चाहिए, आपको इस सरकार का कैरेक्टर पता होना चाहिए।
हम्म
इस सरकार में कौन प्रधानमंत्री है?
हम्म
नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने अंडरग्राउंड मूवमेंट एंटी इमरजेंसी में चलाया था पूरे कंट्री में।
जी हम्म
एंटी इमरजेंसी में जब जॉर्ज फर्नांडिस जाते थे, डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी जाते थे, रविंद्र वर्मा जाते थे, तो कैसे इनको सत्ता न पकड़े?
हाँ नहीं, लेकिन लेकिन सुदेश जी, उर्मिलेश जी एक सवाल कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि एक ही मालिक को निशाना क्यों बना, वो कह रहे हैं सब मालिकों को निशाना बनाइए आप लोग।
नहीं, देखिए, जो गलती हम क्यों बना रहे हैं, CBI कर रही है, आप CBI से पूछिएगा ना, CBI अकाउंटेबल है।
हाँ हम्म हम्म जी जी
अगर CBI गलत एक्शन लेती है तो कोर्ट है ना, तो हम CBI के बिहाफ पर जवाब नहीं देंगे।
हम्म जी मैं आ रहा हूँ, विनीत जी आ रहा हूँ।
लेकिन किसी भी एक बिजनेस, किसी भी एक बिजनेस हाउस को ये बोल देना कि आप ही पत्रकारिता कर रहे हैं, बाकी नहीं कर रहे हैं, ये सरासर अन्याय है उन लोगों के साथ जो पत्रकारिता कर रहे हैं और वो अमीर नहीं बने हैं।
हम्म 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 हम्म
मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कभी आपने सोचने की कोशिश की कि मीडिया का इतना पतन कैसे हो गया?
हम्म हम्म
तीसरी पंचवर्षीय योजना के जब परिणाम अपेक्षा के अनुरूप नहीं आए और देश में हताशा का माहौल हुआ, ये बात उस व्यक्ति ने कही है जिसने पत्रकारिता को बिगाड़ने का काम किया।
हम्म हम्म
उनका नाम था श्री यशपाल कपूर।
ठीक है। हम्म
एक मैंने उनसे पूछा कि आप नेशनल हेराल्ड चलाते थे और आप प्रधानमंत्री के भी सचिव थे, ये कैसे हुआ कि पत्रकारों को खिलाना पिलाना, दारू पिलाना, मुर्गे खिलाना, ये सब? बोले थर्ड फाइव ईयर प्लान में जब स्थिति बिगड़ने लगी तो हमको संकेत किया गया कि पत्रकारों को घुमाओ, भिलाई स्टील प्लांट दिखाओ, राउरकेला दिखाओ, भाखड़ा डैम दिखाओ।
हम्म हम्म।
तो हम उनको सब घुमाने ले गए, खिलाए पिलाए, और वहाँ से परंपरा चल पड़ी कि पत्रकार। लेकिन इसकी पराकाष्ठा थी अन्ना आंदोलन।
हम्म। हम हम पत्रकार खुद इसके लिए जिम्मेदार हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं लोगों ने समझौते कर लिए, लोगों की बड़ी बड़ी इच्छाएँ थी। आज ये कहते हैं कि हर पत्रकार के मन में कहीं ना कहीं ये भावना होती है कि वो राज्यसभा में पहुँच जाए। जब मेरे बगल वाला पत्रकार जो मर्सिडीज में घूम रहा है तो मेरे पास मर्सिडीज क्यों नहीं हो, मेरे पास अपना फार्म हाउस क्यों नहीं हो। तो ये पत्रकारों की जो एक लालसा या लालच है, उसके कारण भी तो ये कहीं ना कहीं जिम्मेदारी हम लोगों पर आती है।
मैं मैं पत्रकारिता में आज की जो बुनियादी जो जो बर्बादी है, जिसकी तरफ इशारा सब लोग कर रहे हैं और मान रहे हैं, ये भी मान रहे हैं, ये भी मान रहे हैं, उसके लिए कतई पत्र आम पत्रकारों को जिम्मेदार नहीं ठहराता।
हम्म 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 हम्म
मैं बिल्कुल इससे सहमत नहीं हूं।
ठीक है।
इसके लिए बुनियादी तौर पे जिम्मेदार हैं तीन चार शक्तियां।
हम्म ठीक है।
पहली कारपोरेट फोर्सेस जो इस देश में संचालन कर रही हैं, मीडिया का पूरी तरह
हम्म
सही बात,
कारपोरेटाइजेशन हो चुका है।
हम्म
दूसरी तरफ सत्ता संरचना, चाहे वो Congress की रही हो चाहे भाजपा की आज हो, ये जिम्मेदार हैं।
ठीक है। जी जी।
और तीसरे वे बीच के लोग जिम्मेदार हैं जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहता।
हम्म
मीडिया में प्रवेश के लिए पत्रकारों को के लिए कोई योग्यता के मानदंड नहीं है। जिसको ऊपर का आदमी चाहे, बड़ा कोई मंत्री चाहे, वो पत्रकार बन जाएगा, और उससे बड़ा आदमी चाहे तो वो संपादक बन जाएगा।
ठीक है ठीक है।
एक किस पत्रकारिता की बात कर रहे हैं?
हाँ एक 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 बड़े एक बड़े पत्रकार को अपने ही टेलीविजन चैनल का स्टिंग ऑपरेशन जो उसके रिपोर्टर ने किया था, और उस स्टिंग ऑपरेशन को दबाने के कारण भी पद्मश्री मिला था, यह भी नहीं भूलना चाहिए। एक बड़े पत्रकार है, उन्होंने अपने ही टेलीविजन चैनल का स्टिंग ऑपरेशन गिरा दिया, बाद में उनको पद्मश्री मिल गया। तो ये सब क्या, ये सब क्या पर हम उम्मीद करें सुदेश जी, उम्मीद करें सुदेश जी, बहुत संक्षेप
बेसिक इशू नहीं एड्रेस किए जा रहे हैं।
सही बात, हम सब पॉइंट सहमत हो आप।
में उम्मीद करें कि ये सब बंद होगा और जो पत्रकारिता का सच है, अगर अगर वास्तव में एक नहीं ऐसे कई लोग हैं, मैं कह रहा हूं प्रणय राय को, एनडीटीवी को, अगर और भी सब इस तरह के जिन्होंने कानून तोड़े हैं, तो एक एक करके सब हम देखेंगे उनके खिलाफ कार्रवाई होते हुए।
देखिए, nobody has monopoly on truth.
हम्म हम्म
कोई ये ना सोचे कि वही स्तंभ गाड़े हुए हैं।
जी
और हमारा मानना है कि आज के दिन में किसी को भी कोई छुपाना चाहे भी तो नहीं छुपा सकेगा।
ठीक है।
और अगर आप पत्रकारिता को लेके किसी को आप घेरना चाहेंगे तो सोशल मीडिया इतना व्यापक हो चुका है कि आप खुद एक्सपोज हो जाइएगा, सरकार को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म बिल्कुल एकदम। हम्म
तो ये जो एलिगेशन लगा रहा है, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, बिल्कुल बेबुनियाद है।
हम्म हम्म
इनको अगर कुछ हुआ है लॉ फेस करना चाहिए, बिल्कुल बोल्डली फेस करना चाहिए और कोशिश करना चाहिए साबित करें कि हम निर्दोष।
बिल्कुल, ये तो और ये और ये रीत बन गई है। अगर रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ कार्रवाई होती है तो कहा जाता है कि भाई बदले की कार्रवाई विपक्ष के, लालू यादव के खिलाफ कोई कार्रवाई होती है तो लालू यादव कहते हैं कि भैया सरकार जो है गला दबाने की कोशिश कर रही है विपक्ष की। अब अगर प्रणय राय के खिलाफ कार्रवाई हुई तो फिर यह कहा जा रहा है कि दरअसल मीडिया का गला घोटने की कोशिश है। लेकिन मैं बार बार कह रहा हूं कि एक नहीं ऐसे कई उदाहरण हैं। और अगर आप इंटरनेट पर जाएंगे बाकायदा एक आपको किताब भी मिलेगी एनडीटीवी फ्रॉड, जिसमें एनडीटीवी के जो तमाम घपले घोटाले हैं और उसमें आठ बड़े जो है जो बड़े नियमों का उल्लंघन किया गया उसका आपको विस्तार से जानकारी मिलेगी। और ये पहली बार नहीं, 2008 से ये मामला चल रहा है। सवाल यह भी है कि 2008 से अगर ये मामला चल रहा है, नियमों को तोड़ा जा रहा है और कानून को तोड़ा जा रहा है, तो फिर इसको छूट क्यों मिली? और अगर हम मीडिया को छूट ही देना चाहते हैं, हम सिर्फ इस आधार पर एनडीटीवी को क्लीन चिट दे दें कि वो मीडिया है, बड़े पत्रकार हैं, तो फिर देश में कानून सब सबके लिए फिर बराबर कर दीजिए। तमाम मीडिया को यह आजादी दे दीजिए कि वो कानून को तोड़े, कानून का पालन ना करे और पैसे की घपले घोटाले करे और अपना मीडिया हाउस बढ़ाए। लेकिन ऐसा नहीं है, देश में एक कानून होना चाहिए वो सबके लिए, चाहे वो मीडिया हाउस की होना। लेकिन चलते चलते मैं एक बात और बता दूं, क्योंकि हालांकि यहां पर मैं एजेंडे की बात नहीं करना चाहता था, लेकिन बीते दिनों एक आपको सोशल मीडिया पर बहुत आपको वायरल दिखेगा, एक वीडियो जरूर वायरल दिखेगा जिसमें एनडीटीवी के एक पत्रकार ने बीजेपी के एक स्पोक्स पर्सन को अपने कार्यक्रम से यह कहते हुए निकाल दिया कि मैं आपकी बात का समर्थन नहीं करती, और उनको अपने अपने कैमरा से ऑफ करवा दिया। वहां पर उस पत्रकार ने, एनडीटीवी के पत्रकार ने दूरदर्शन का भी नाम लिया था और कहा था कि दूरदर्शन की तरह ग्लोरीफाई चैनल में आप जाइए। तो यहां पर मैं एक बात बता दूं कि एनडीटीवी पर यह भी आरोप है कि एनडीटीवी ने दूरदर्शन की फुटेज और दूरदर्शन की टेप्स जो हैं उनके साथ भी घपले घोटाले किए थे, यह आरोप भी है और इस आरोप की भी जांच हुई थी, लेकिन पिछली सरकार में जांच हुई थी और जांच किसी नतीजे पर नहीं पहुंची। तो सवाल यह है कि जो पत्रकार दूरदर्शन का किसी भी चैनल का नाम लेते हैं, पहले उनको अपने गिरेबान में जरूर झांक लेना चाहिए, दरअसल उनके नीचे की जमीन वो कहां खड़ी है। इन शब्दों के साथ दो टूक में आज बस इतना ही। आप तीनों इस कार्यक्रम में आए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।